Hello friends, my name is Mahima. स्वागत है आपके अपने YouTube channel grow up traders पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एनालाइज करेंगे bank Nifty को और nifty 50 को कि कल ये कैसा परफॉर्म कर सकते हैं और क्या क्या लेवल्स निकल कर आए हैं हमारे लिए अप साइड के लिए और डाउन साइड के लिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना एनालिसिस। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे bank Nifty की। सो फ्रेंड देखिए, bank Nifty जो है यहाँ पर आज गैप अप ओपन हुई। गैप अप ओपन होने के बाद यहाँ पर इसने जो रिजेक्शन फेस किया इस लेवल से 39,444 के आसपास का लेवल है ये। यहाँ से रिजेक्शन फेस किया और डाउन साइड का एक हमें मूवमेंट देखने को मिला। उसके बाद यहाँ पर इसने डे लो बनाया है, यानी कि यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया है, वो लेवल है यहाँ पर 39,118 के आसपास का लेवल। यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके इसने अप साइड का मूवमेंट दिया और क्लोजिंग करी है 39,247 पर। अब अगर कल मार्केट यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक करता है 39,306 के लेवल को, यहाँ पर मैं लाइन को ड्रॉ कर देती हूँ, यानी 39,305 के आसपास का लेवल होगा। ये लेवल ब्रेक होता है तो फिर हम यहाँ पर अपसाइड का टारगेट देख सकते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा जहाँ पर आज इसने अपना हाई बनाया है 39,445 के आसपास का लेवल होगा। और ये भी अगर ब्रेक होता है तो फिर हम यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट अपने यहाँ पर 39,550 का लेवल यहाँ पर हम, ये हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा। क्योंकि फ्रेंड देखिए 39,500 का यहाँ पर एक साइकोलॉजिकल नंबर है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल ध्यान रखना है। अगर मार्केट यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक करती है 39,445 का लेवल, यहाँ पर ये ब्रेक होता है तो ये फिर हमें यहाँ पर इस टारगेट, ये मतलब ये टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। अगर ये यहाँ पर रिजेक्शन को फेस करता है इस लेवल से तो फिर से हमें एक डाउन साइड का मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिल सकता है 39,300 के आसपास का लेवल। अगर मार्केट यहाँ पर गैप अप ओपन हो जाती है इस लेवल पर 39,500 के आसपास मार्केट ओपन होती है, ओपन होने के बाद यहाँ पर इस रेंज में जो है साइडवेज रहती है और उसके बाद अगर अपसाइड अपसाइड की तरफ को ब्रेक करेगी तो फिर हम यहाँ पर अपसाइड का एक मूवमेंट फिर से हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो जो हमारे टारगेट होंगे यहाँ पर तो 39,700 तक का टारगेट हम यहाँ पर देख सकते हैं कल के लिए। तो ये हमारे अपसाइड के टारगेट होंगे। यहाँ पर मैं लेवल लगा देती हूँ, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तो फ्रेंड ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट हम यहाँ पर ये लेवल देख सकते हैं 39,550 का लेवल। ये ब्रेक होता है, यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट करेंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करने के बाद ये जो है अपसाइड का मूवमेंट जब देगा तब हम यहाँ पर इस टारगेट तक देख सकते हैं।
तो ये हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा। अब अगर हमें डाउन साइड की तरफ का मूव देखना है तो देखिए फ्रेंड एक बात आपको और बता दूं कि जो मार्केट है यहाँ पर ये जो कैंडल बनी हुई है इसका मतलब ये नहीं कि bank nifty जो है वो वीक हो चुकी है, bank nifty अभी भी स्ट्रांग है। तो फ्रेंड यहाँ पर अगर हमें डाउन साइड की तरफ का मूव देखना है तो देखिए यहाँ पर ये लेवल ब्रेक होगा 39,118 का लेवल, यहाँ पर इसने आज का सपोर्ट लिया हुआ है। ये लेवल ब्रेक होता है तो फिर हम यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट देख सकते हैं। तो जो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा यहाँ पर, यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 38,950 के आसपास का लेवल होगा, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट हम यहाँ पर इस लेवल तक देख सकते हैं, थर्टी थर्टी एट थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास का लेवल, ये ये लेवल thirty eight thousand eight hundred का लेवल। तो फ्रेंड ये हमारे डाउन साइड के टारगेट होंगे। लेकिन फ्रेंड यहाँ पर इस लेवल को बिल्कुल आप ध्यान में रखिएगा, ये थोड़ा सा यहाँ पर मैं जोन ड्रॉ कर देती हूँ, ये हमारे लिए थोड़ा सा जोन की तरह वर्क करेगा, क्योंकि फ्रेंड देखिए यहाँ पर इसने जो है कई बार रेजिस्टेंस को फेस किया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। तो ये हमारे लिए सपोर्ट एरिया है, ये सपोर्ट एरिया है और ये अगर ब्रेक होगा तो फिर हमें एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। तो ये हमारा टारगेट होगा और ये भी अगर ब्रेक हो जाता है तो फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक अपने टारगेट को देख सकते हैं 38,650 का लेवल। अगर मार्केट यहाँ पर गैप डाउन ओपन होती है, अगर जैसे जो हमारा ये लेवल है, अगर मार्केट यहीं पर ही ओपन होती है 38,900 के आसपास इस लेवल पर, तो यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट करेंगे, देखेंगे क्या प्राइस एक्शन बना रहा है। अगर यहाँ पर थोड़ा सा साइडवेज होकर अपसाइड की तरफ को मूव करेगी तो फिर हम यहाँ पर अपसाइड का टारगेट, यानी कि ये जो लेवल है यहाँ पर इन लेवल्स को हम अपने टारगेट, इन लेवल्स तक हम अपने टारगेट को देख सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए मार्केट जो है वो वीक नहीं है, bank nifty वीक नहीं है, स्ट्रांग है। तो जो सिनेरियो है वो बाइंग ऑन डिप का है। तो जैसे ही यहाँ पर मार्केट यहाँ पर ओपन होती है यहाँ पर इस लेवल पर, और यहाँ पर थोड़ा सा जो है टाइम अपना स्पेंड करती है और प्राइस एक्शन बनाते हुए अपसाइड की तरफ को मूव करेगी, तो फिर हम यहाँ पर अपसाइड का मूवमेंट देखेंगे। तो फ्रेंड ये था मेरा एनालिसिस bank nifty के लिए। तो चलिए अब हम देख लेते हैं यहाँ पर nifty 50 को। यहाँ पर मैं पहले प्राइस लेवल लगा दूँ, आपके लिए इजी हो जाएगा। तो ये हमारा टारगेट होगा और उसके बाद नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर ये लेवल। तो फ्रेंड चलिए अब देख लेते हैं nifty 50 को। तो फ्रेंड यहाँ पर देखिए nifty 50 जो है यहाँ पर आ, मैंने 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगाया है और यहाँ पर देखिए यहाँ पर मार्केट जो है गैप अप ओपन हुई, यानी nifty 50 जो है वो गैप अप ओपन हुई। गैप अप ओपन होने के बाद यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया है इस लेवल से, तो यहाँ पर ये जो सपोर्ट का जो इसका लेवल है आ, ये निकल कर आ रहा है seventeen thousand seven hundred sixty four। एक मिनट लेवल थोड़ा सा एडजस्ट करूँ तो seventeen thousand seven hundred sixty four का लेवल है। यहाँ पर देखिए इसने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके फिर से इसने अपसाइड का मूव दिया। अब यहाँ पर इसने जो रिजेक्शन को फेस किया है यहाँ पर ये लेवल लेवल है इसका 17,839 का लेवल। यहाँ पर इसने जो है रिजेक्शन फेस किया और डाउन साइड की तरफ एक मूव दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पर इसी लेवल के आसपास से फिर से इसने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके फिर से इसने अप साइड का मूव दिया। यानी कि मार्केट जो है यहाँ पर इस रेंज के अंदर आज इसने मूव दिया है, तो ये हमारे लिए फ्लैट रेंज होगी। मार्केट अगर यहाँ पर ओपन होती है, ओपन होकर ये अप साइड की तरफ को मूव करती है तो हम यहाँ पर जो है अपने टारगेट देख सकते हैं। तो जो हमारे टारगेट होंगे यहाँ पर, तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर हम सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के आसपास का लेवल होगा, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। नेक्स्ट टारगेट हम यहाँ पर सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड सिक्सटी के आसपास का लेवल होगा। तो यहाँ पर ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। मार्केट यहाँ पर ओपन होती है, ओपन होने के बाद ऐसा नहीं कि हम डायरेक्टली जो है अपसाइड का ट्रेड लेंगे। यहाँ पर ओपन होती है, इस लेवल को ब्रेक करती है, यहाँ पर एक दो कैंडल बना देती है, सस्टेन करती है, उसके बाद अगर अपसाइड का जो है मूव देती है तो फिर हम यहाँ पर ये अपसाइड के टारगेट देख सकते हैं। तो ये हमारे जो है टारगेट होंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं लेवल लगा देती हूँ, प्राइस लेवल। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट हम यहाँ पर इस लेवल तक देख सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर अगर मार्केट इसी लेवल पर ओपन होती है, गैप अप ओपन हो जाती है, गैप अप ओपन होने के बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करेंगे, देखेंगे क्या प्राइस एक्शन बना रहा है। अगर ये यहाँ पर ये प्राइस एक्शन डाउन साइड की तरफ को बना रहा है तो फिर हम यहाँ पर फिर से अपने इस टारगेट को देख सकते हैं, यानी डाउन साइड की तरफ फिर हम ये टारगेट देखेंगे। और अगर यहाँ पर ये जो है अप साइड की तरफ को यानी मार्केट गैप अप ओपन होती है, गैप अप ओपन होने के बाद इस लेवल को जो है यहाँ पर थोड़ी देर साइडवेज रहती है और उसके बाद अप साइड का मूव करती है, तो फिर हम यहाँ पर ये टारगेट देख सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए हमें सिर्फ एक ही जो है एक ही सिनेरियो लेके नहीं चलना है, बहुत सारी चीज़ें होती है मार्केट को एनालाइज करने के लिए। अगर गैप अप या गैप डाउन ओपन हो जाता है फिर वहाँ पर तो हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ता है, देखना पड़ता है क्या प्राइस एक्शन बन रहा है, उसके अकॉर्डिंग हमें जो है वर्क करना पड़ता है। तो ये हमारे अपसाइड के टारगेट होंगे। और अगर यहाँ पर मार्केट ओपन होती है और डाउन साइड की तरफ को मूव करती है तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर हमें डाउन साइड के जो ट्रेड लेना है वो हमें इस लेवल के नीचे लेना है, यानी मार्केट यहाँ पर ओपन हो जाती है या गैप डाउन ओपन होती है या इस लेवल पर ओपन होती है, तो ये लेवल जब ब्रेक होगा तब हम डाउन साइड का टारगेट देख सकते हैं। तो जो हमारे पास यहाँ पर टारगेट है वो इस लेवल का ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। तो फ्रेंड ये इस लेवल को बिल्कुल ध्यान में रखिए, यहाँ पर मार्केट ओपन होती है, यहाँ पर तो एक दो कैंडल बना देती है, यहाँ यहाँ पर थोड़ी देर साइडवेज रहती है, उसके बाद डाउन साइड का मूव देती है, तो फिर हम यहाँ पर इस टारगेट को देखेंगे। क्योंकि फ्रेंड देखिए यहाँ पर इसने जो है सपोर्ट लिया, गैप अप ओपन होने के बाद यहाँ पर इसने इस लेवल पर सपोर्ट लिया, उसके बाद देखिए यहाँ पर अप साइड मूव देने के बाद फिर से डाउन साइड की तरफ फिर से इसी लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया हुआ, इसलिए ये लेवल हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। तो ये थोड़ा सा आप जो है ध्यान में रखिएगा। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर ये भी ब्रेक होता है, ये ब्रेक हो जाता है, तो फिर हम यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट अपने जो है इस लेवल तक देख सकते हैं, 17,660 के आसपास का लेवल होगा। तो ये हमारा डाउन साइड का टारगेट होगा। यहाँ पर मैं लेवल लगा देती हूँ, तो ये हमारा टारगेट होगा। उसके बाद नेक्स्ट टारगेट हम यहाँ पर इस लेवल को देख सकते हैं।
क्योंकि फ्रेंड देखिए यहाँ पर इसने जो यहाँ पर इस लेवल पर रिजेक्शन को फेस किया हुआ, यहाँ पर रिजेक्शन फेस किया, डाउन साइड मूव दिया, उसके बाद देखिए फिर से रिजेक्शन फेस किया, फिर से डाउन साइड मूव दिया। तो इसलिए ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है, सपोर्ट का लेवल। तो इन लेवल को, इन लेवल्स को बिल्कुल आप ध्यान में रखिएगा। और ये हमारे टारगेट हैं, ये हमारे डाउन साइड के टारगेट हैं और ये हमारे अप साइड के टारगेट हैं। देखते हैं मार्केट कहाँ पर ओपन होगा, कितने पॉइंट का गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है या फिर यहाँ पर फ्लैट ओपन होता है। अगर यहाँ पर ओपन होता है और यहाँ पर देखिए फ्रेंड, यहाँ पर अगर मार्केट ओपन होता है डाउन साइड की तरफ को मूव करेगा तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर यहाँ पर फिर से सपोर्ट लेता है, सपोर्ट लेके फिर से अगर यहाँ पर अप साइड का मूव देता है, यानी कि यहाँ पर डाउन साइड को मूव करता है और फिर से यहाँ पर बायर्स एक्टिव होते हैं तो और फिर से मार्केट को अप साइड की तरफ लेके जाते हैं, तो फिर से हमें यहाँ पर ये टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। तो मार्केट यहाँ पर हो सकता है साइडवेज भी रह जाए और अगर ये लेवल ब्रेक होते हैं तो फिर हमें एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friends good bye and thanks for watching.